सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें जिससे आगे आने वाले सभी यूट्यूब अप्रेट्स, वीडियोज, नोटिफिकेशन्स आपको मिलते रहें नमस्कार, परिशकार कॉलेज उफ ग्लोबल एक्सलेंस आटोनोमस में मैं प्रियंग का उपाध है, आपका बहुत स्वागत करती हूँ आज हम लेकर आए हैं RBSC 12th क्लास का Chemistry का Model Papers Second, पूरा Model Papers सॉल्फ करेंगे और इसमें से डेफिनिटली आपको एक्जामस में Question देखने को मिलेंगे सबसे पहले हम प्रश्न पत्र की योजना समझते हैं, यानि आपके Paper में Question किस Type के आने वाले हैं, कितने Question किस Chapter से आएंगे, ये सारी चीज़ें हम देखेंगे तो देखें, यहाँ पर आपके पास उद्देश्य हितु अंकभार दिया गया है, चार प्रकार के उद्देश्य हैं, यहाँ पर ग्यान, अवबोद, ग्यानोंपयो, कोशल, और ये चारों का यहाँ पर सेंटेज दे रखा है कि कौन से उद्देश्य से कितने नंबर के questions जो हैं वो आने वाले हैं, जैसे ग्यानात्मक से 17.50 और प्रतीशत है इसका 31.25 प्रतीशत, टोटल जो है आपके 56 marks का paper आता है, ठीक है, तो यह चारों उद्देश्यों की पूर्ति करते हुए यह 56 marks का question paper बनाया जाता है, नेक्स्ट हमारे पास है प्रश्णों के प्रकारवार अंकभार, यानि question के types क्या हैं और उन types से कितने questions आते हैं और कौन सा question कितने marks का आता है, यह बहुत important slide है, एवरी स्टूडेंट को यह पता होना चाहिए कि हमारे paper में कितने type के question आने वाले हैं, तो आपके पास 6 type के questions मिलेंगे, जिसमें पहले type होगा आपके पास mcq, second होगा आपके पास fill up, फिर आपके पास very short questions देखने को मिलेंगे, इसके बास short, फिर long questions होगे और फिर essay type, तो ऐ 8 marks के आपके पास mcqs आएंगे, इसके बाद में अगर हम philips की बात करें, तो total 10 question आएंगे, half mark का एक question है, इसका मतलब 5 marks के आपके पास philips देखने को मिलेंगे, after that very short questions जो है, वो 8 question आएंगे, एक mark का each question है, मतलब 8 number के आपके very short question आएंगे, अब मैं आपको एक चीज बतात हूँ कि आपका जो paper है, वो total 4 sections में divided रहेगा, section A, B, C and D, तो जो section A है, वो इन 3 टाइप से मिला करके बनता है, यानि section A में mcqs रहेंगे, philips रहेंगे, और very short questions रहेंगे, यह आपके 3 मिला करके section A को complete करेंगे, तो section A में ही आप देखे, 21 number का मामला set हो गया है, यानि 21 number अखेला है, अखेला है, इसके बाद में section B में आपके पास short questions रहेंगे, section C में आपके पास long questions रहेंगे, और section D में ऐसे type questions रहने वाले हैं, अब मैं आपको एक और important बात बताती हूँ, जो आपके section C और D हैं, इन दोनों में आपको विकल्प मिलने वाले हैं, यानि अथवा और वाले questions हमको section C और D में देखने को मिलेंगे, प्लस आपके पास ये जो ऐसे type questions हैं, ये किवल दो ही question आते हैं, और वो chapter भी fix है, कि इन ही chapter से ये दो questions आने हैं, तो आपको एक तो ये section A के तीनों पार्ट्स बिलकुल भी नहीं छोडने हैं, और एक हमारा ये जो last वाला section ह D जिसके अंदर ऐसे type questions आएंगे, उसको आपको करना ही करना है, क्योंकि ये दो questions ही मिलाकर के 8 number का मामला बिठाते हैं, तो ये आपको compulsory करना है, इसके बाद में आगे चलते हैं हम, तो ये विशा वस्तु का अंकभार दे रखा है, यानि आपके कौन से chapters के कितने marks के question आएं हैं, अगर हम बात करें chemical kinetics की, तो भी 6 number के question आने वाले हैं, तो यहां पर अगर आप देखेंगे, तो ये वाला जो chapter है, हमारा इससे 7 number के question मिलेंगे, alcohol, phenol and ether, तो आपको एक superficial idea होना चाहिए कि कौन से chapters के कितने marks के question आएंगे, उस हिसाब से हम उस chapter में उतना time invest करेंगे, clear है हैं, आपके पास total 10 chapters हैं, पहले 14 हुआ करते थे, अभी 10 हैं, इसके बाद में आपको एक blueprint दे रखा है, इसमें क्या दिखाया गया है, कि कौन से chapter से, कौन से type के कितने question आने वाले हैं, इस blueprint को आप लोग एक बार go through कर लीजेगा, दो चीजे मैं आपको यहां बताना चाहूं एक तो आप देखिए, यह आपका निबंधात्मक प्रशन दिख रहा है, यानि ऐसे type question है, मैंने आपसे कहा था कि दो ही question आने वाले हैं, एक यहां पे है, आपका question कौन सा chapter है, यह वैद्यूत रसायन, यानि electrochemistry से आपका यह chapter आने वाला है, आपका यह question electrochemistry से मिलने वाला है, इसके बाद में आप यहां पे देखेंगे एक और ऐसे type questions हमको मिल रहा है, कहां से, LDH, ketone and carboxylic acid वाले chapter से, इसका मतलब कि यह दोनों chapter के ऐसे type questions आपको definitely prepare करने हैं, क्योंकि choices बहुत sort हो गई हैं, हमें के वल इन दो chapter से ही ऐसे type question पढ़ने हैं, बाकि किसी chapter के बड़े वाले questions पढ़ने ही नहीं है, तो यह हमारी योजना है पूरी की पूरी, फिर इनोंने लिखा है कि जो section C और D हैं, उनमें आपको अत्वा वाले question देखने को मिलेंगे, कोश्टक के बाहर संख्या अंकों की और अंदर की संख्या प्रश्नों की है, ठीक है, तो यह चीज आप ध्या करने के लिए, इसके बाद में आपको यहाँ पे कुछ general instructions दिये गए हैं, इनको हम एक बार read out कर लेते हैं, इन instructions में क्या है, कि सबसे पहले बच्चा अपने paper पे अपना roll number लिखेगा, यानि नमांक अनिवार्यत है, लिखना है, सबसे पहले आप अपना जो प्रश्न पत्र ह है, उसके अपर अपना roll number लिखेंगे, सभी प्रश्न करने अनिवार्य हैं, यानि आपको सारे questions के answer करने हैं, copy में अपनी, प्रतीक प्रश्न का उत्तर दी गई उत्तर पुस्तिगा में ही लिखें, obvious ही बात है, इसके बाद में ये point आप बड़े ही ध्यान से देखें, बहु कि उस total 16 आने वाले हैं, तो जब आप उस पहले question के 16 question करेंगे, तो वो उसके सब parts होगे, उन सब को एक साथ कीजिएगा, माल लीजिए आपको किसी का answer नहीं आता है, तो एक बार के लिए उसके लिए space छोड़िए, फिर आगे बढ़ जाएए, ऐसा नहीं कि आपने section A का एक प्रशन का क्रमांक अवश्य लिखें, यानि कई बार बच्चे क्या गलती करते हैं, क्रमांक नहीं लगाते हैं कि ये पहला question का answer है, दूसरे का है, तीसरे का है, और वो directly answer लिखना शुरू कर देते हैं, या फिर जब वो किसी question का sub-part कर रहे होते हैं, तो उस main question का क्रमांक ल प्रशन पत्र मानने होगा, तो हिंदी भाषा में जो लिखा है, वही आपको correct मानना है, इसके बाद में प्रशन करमांक 16 से 20 में आंतरिक विकल्प हैं, तो ये हमारे section C और D वाले questions हैं, तो इनके अंदर आपको अत्वा वाले question देखने को मिलेंगे, अब हम चलते हैं हमारे model paper की तरफ, तो सबसे पहले हम section A solve करेंगे, इसमें हमारा जो पहला question है, वो है multiple choice questions का, और अभी अभी हमने आगे slide में देखा था, कि इसमें आपको total 16 questions देखने को मिलेंगे, तो पहला question है हमारे पास, समाने ताप बढ़ने पर oxygen की जल में विलेता, यानि जैसे जैसे temperature तो oxygen की solubility है, उस पर क्या effect आता है? It decreases, यानि घटती है, increases, यानि बढ़ती है, increases and decreases, मतलब पहले बढ़ती है, फिर घटती है, या फिर decreases and increases, यानि पहले घटती है और फिर बढ़ती है, अब देखो, जैसे जैसे आप पानी का temperature बढ़ाएंगे, तो molecules की kinetic energy बढ़ेगी, और ज कम हो जाते हैं, इसलिए oxygen वाटर से अलग होना शुरू हो जाता है, तो जैसे जैसे आप temperature बढ़ाएंगे, वैसे वैसे oxygen की विलेता जो है, वो जल में कम होती जाएगी, क्योंकि आपको पता है कि oxygen जो है, वो एक non-polar molecule है, दोनों oxygen atoms हैं, इसके अंदर दोनों की विद्युद और water के, तो water और oxygen के बीच में weak forces पाए जाते हैं, तो वो आप जैसे energy देंगे, वैसे ही वो खतम हो जाएंगे, तो oxygen जो है, वो अलग होना शुरू हो जाएगा और वो evaporate हो जाएगा, इसलिए हमारे पास correct option क्या है, कि oxygen की विलेता घटती है, इसके बाद में second question है हमारा, एक second के लिए, एक ampere धारा के प्रवाह द्वारा, संग्रहित पदार्थ की मत्रा किसके बराबर होती है, options देखिए, तुल्यांकी द्रव्यमान, आनविक द्रव्यमान, वैद्यूतरासाइनिक तुल्यांक और विशिष्ट तुल्यांक, पहले तो मैं आपको इसका correct answer बताती हू correct answer क्या है हमारा वैद्यूतरासाइनिक तुल्यांक, अब वैद्यूतरासाइनिक तुल्यांक होता क्या है, वैद्यूतरासाइनिक तुल्यांक का मतलब होता है, कि किसी भी electrode पर किसी पदार्थ की जो संग्रहित मात्रा होती है, कब जब उसमें हम current पास करते हैं, एक ampere का एक सेकंड के लिए तब उस इलेक्ट्रोड पर जो भी पदार्थ की मात्रा संग्रहित होती है उसी को हम Z या हमारा chemical equivalent कहते हैं और इसने यही पूछा है कि एक सेकंड के लिए यदि हम एक ampere धरा का प्रवाह करें तब जो संग्रहित पदार्थ की मात्रा होगी वो किसके बराबर होगी तो वो Z के बराबर होगी इसका मतलब इसका formula क्या बनेगा Z is equal to W by I into T इसका मतलब Z किसके बराबर है संग्रहित पदार्थ की मात्रा W कब जब आपने एक ampere धरा प्रवाहित करी एक सेकंड के लिए तो यह किसके बराबर हो गया Z के बराबर तो यही आपका chemical electrochemical equivalent कह लाता है अब आफ दूसरे option देखिए तुल्यांकी dbruямान अनविक द्रव्यों मान अन्वित रव्यもन हमें पता है किस emphasize अनु का जो ग्रवे मान होता है वो तुल्यंक की तुल्यंक कमन आप में आप वेलेसी फेक्टर से डिवाइड कर दीक आ जाए़ या है या ये option नहीं हो सकता विशिच्च टुल्यांक कुछ होता विशिश चालकता होती है लेकिन तुल्यांक नहीं है तो करेक्ट आंसर जो है हमारे पास वो हो जाएगा इसके बाद में हमारे पास जो थर्ड क्या होगा जब भी आपसे इस तरीके का कोई क्वेस्चन दिया जाए तो आपको इनका फॉर्मूला पता होना चाहिए अब आप देखिए कि रियक्शन किसके लिए पूछ रहा है प्रथम कोटी की अभिक्रिया है यानि फर्स्ट और रियक्शन है हमें गीवन क्या है टी हाफ हमें दे रखा है क्योंकि इन्होंने कहा है कि अर्द आयूकाल इतना है और वेक्स धिरांक यानि हमसे के की वैल्यू ये पूछ रहा है अब हमारे पास फर्स्ट और रियक्शन के लिए अर्द आयूकाल का फॉर्मूला क्या होता है टी हाफ इस इपल्स टू 0.693 अपॉन के बस वैल्यूस पुट कर दीजी आपका अंसर आ जाएगा अगर मैं यहां से के को इधर लाती हूँ तो क्या बनेगा 0.693 अपॉन टी हाफ और टी हाफ की वैल्यू क्या दे रखी है 0.693 अपॉन टी हाफ की वैल्यू है 69.3 अगर मैं यहां से इसको सॉल्फ करूंगी तो यह इससे कैंसिल हो गया 10 से 10 गया और यहां पे बचेगा 10 रिस टू पावर माइनस 2 इसका मतलब के की वैल्यू क्या आई 10 रिस टू पावर माइनस 2 तो करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा 8 नेक्स्ट क्वेस्टन इस शुन्य कोटी अभीक्रिया के लिए निम्न में से कौन सा सही है पहला जो हमने क्वेस्टन किया इससे जस्ट पहले वाला उसमें फर्स्ट और रियक्शन के लिए पूछा था अभी यह पूछ रहा है जिरो और रियक्शन के लिए तो अगर मैं शुन्य कोटी अभीक्रिया की बात करूं तो आपको इसका इंटीग्रेटेड रेट ल होने के बाद बची हुई जो पदार्थ की मात्रा है वो है हमारा अभी इसने क्या कहा है कि कौन सा संबंद सही है अब यह जो संबंद आपको दे रखें हैं आप उसके अंदर एक चीज नोटिस कीजिए आपको टी 3 by 4 दे रखा है और एक आपको दे रखा है टी हाफ तो यह की निकाल लेते हैं वहीं से हम रेश्व निकाल पाएंगे तो अगर मैं टी हाफ की बात करूं तो वो एक ऐसा समय है जिस समय पर पदार्थ जो है वो आधा विगटित हो जाता है या मैं कहूं आधा बच जाता है तो अगर मैं एकी जगे कुछ लिखना चाहूं तो क्या लि और T की जगह मैं लिखूंगे T half, अब अगर मैं यहां से इस K T half को इधर लियाओं, तो यह minus से plus का हो जाएगा, और यह A naught by 2 चला जाएगा, उधर, तो K T half, यह बचेगा A naught by 2, तो T half की अगर मैं यहां से value देखना चाहूं, तो T half बचेगा A naught by 2K, इसका मतलब zero order reaction के लिए T half जो है, उसकी value आती है A naught by 2K, अब हम T 3 by 4 निकालते हैं, अब अगर मैं आपसे T 3 by 4 की बात करूं, तो इसका मतलब यह है, कि ऐसा समय, जिस पे पदार्स कितना विगटित हो चु तो A is equal to A naught minus KT, अब A कितना बचा है हमारा A naught by 4, तो हम यहां लिखेंगे A naught by 4, यह initial concentration है, 3 A naught by 4 तो विग्टित हो चुका है, बचा कितना है A naught by 4, initial concentration A naught minus KT और इस बार T को हम लिखेंगे T 3 by 4, अब अगर मैं यहां से वैसे ही इस KT को इधर लिया हूं, तो यह क्या बनेगा A naught minus A naught by 4 और T 3 by 4 बनेगा 3 A naught by 4 के, clear है, तो हमने यहां से T 3 by 4 निकाल लिया और T 1 by 2 यानि T half निकाल लिया और T 3 by 4 निकाल लिया, तो हमने values फाइंड आउट कर लिया है T half की और T 3 by 4 की, अब हम इनका ratio निकालते हैं, तो अगर मैं यहां से लिखना चाहूं, T 3 by 4 अपॉन T half T 3 by 4 कितना आया है, 3 A naught, तो T 3 by 4 का value क्या है, 3 A naught upon 4 के, and T half का value क्या है, A naught upon 2 के, तो 2 के उपर चला जाएगा, अब आप देखें, A naught से A naught cancel हो गया, K से K cancel हो गया, 2 यहां से divide हुआ, 2 times, अब आप देखो, T 3 by 4 upon T half का ratio क्या आया, 3 by 2, तो अगर मैं यहां से लिखना चाहूं, T T 3 by 4 is equals to 3 by 2 T half, इसका मतलग कि 3 by 2 को 1.5 बी लिखा जा सकता है, तो T 3 by 4 is equals to 1.5 T half is the correct answer, तो आपको यह जितने भी reactions है, जैसे 0 order हो गया, 1st order जातर questions आप से 0 और 1st order से ही पूछे जाएंगे, 2nd order के बारे में भी आपको पता होना चाहिए, तो इनके integrated rate low और इनका जो half-life का formula ह है, वो आपको definitely आना चाहिए, अब हम चलेंगे next question की तरफ, next question है, निम्न में से प्रती चुम्बकिया कौन है, अब आपको पता है कि जब भी हमें प्रती चुम्बकिया ये diamagnetic देखना होता है, तो हम क्या करते हैं, कि electronic configuration लिखते हैं, और अगर सारे electrons paired हैं, इसका मतलब वो जो भी हमारा आयन है, वो कैसा होगा, प्रती चुम्बकिया होगा, और अगर उसमें unpaired electrons present होते हैं, तो वो कैसा होता है, अनुचुम्बकिया होता है, अब आपको पता है copper 2+, अगर मैं copper का, सबसे पहले copper का electronic विन्यास लिखते हैं, तो 3D104S1, ये copper का electronic configuration है, अगर मैं Cu2+, का electronic configuration क्या बनेगा, 3D9, अब आप बताइए कि 3D9 में, अगर मैं electrons fill करूंगी, 9 electron है, आप कैसे भी fill कर लीजी, एक अयुगमित electron आपके पास रहेगा, इसका मतलब ये तो कैसा है, अनुचुम्बकिया है, तो ये answer नहीं हो सकता, अगर मैं Zinc 2+, की बात करूं, तो Zinc 2+, में होते ह है, electron 10D में, यानि 3D10 इसका electronic configuration बनता है, 3D10 का मतलब है, कि यहां पे आपके पास total 10 electrons है, और सारे के सारे electron paired है, कहीं भी आपको कोई भी unpaired electron नहीं दिख रहा, इसका मतलब Zinc 2+, is the correct answer, आप बाकियों को भी ऐसे ही check कर सकते हैं, CR2+, Titanium 2+, इनको भी आप check कर सकते हैं, ये भी कैस से हैं, अनुच उम्बकिये हैं, अगले question में हम देखते हैं, एक हमको complex दे रखा है, coordination complex दिया हुआ है, K3, Fe, C, N, whole 6 और इसमें हमें iron का oxidation state पूछा है, अब आपको जब इस तरीके का कोई भी coordination complex दिया जाए और इसमें present metal का oxidation state अगर आप से पूछा जाता है, तो आप सबसे पहले यह जो coordination entity है, इसके ऊपर पूरा charge calculate कीजिए, तो अगर मैं इसको dissociate करना चाहूं, तो यहां से कैसे होगा, 3K+, यह तीनों जो potassium आगे लगे हैं, वो अलग हो जाएंगे, और यह पूरी coordination entity अलग हो जाएगी, Fe, C, N, whole 6, अब आप देखिए कि यहां पे positive charge कितना था, plus 3, क्योंकि एक potassium पे plus 1 है, तो 3 पे plus 3 हो जाएगा, तो इस पूरे complex पे charge कैसा आएगा, minus 3, अब आप यहां से iron का oxidation state निकाल सकते हैं, iron का oxidation state हमें निकालना है, तो हम X मानेंगे, plus sinide पे charge कितना होता है, एक पे charge होता है, minus 1 तो 6 पे कितना हो जाएगा, minus 6 is equal to, इस पूरे complex पे जो चार्ज है, उसको आप बराबर के उस तरफ लिखेंगे, तो यहां आजाएगा, minus 3, X is equal to, यह minus 6 उधर जाके plus का हो जाएगा, 6 minus 3, यानि X is equal to, आजाएगा, plus 3, this is the correct answer, ठीक है, अगला question है, PT NH3 hold twice, CL2 के जामितिय समावयवियों की संख्या क्या है, यानि जो metrical isomers पूछे ह आप से इस कॉंपलेक्स के अंदर, अब आप देखिए कि यहां पर दो टाइप के लिगेंड लगे हुए हैं, तो यह सिस्टम कुछ ऐसा बन रहा है, M, A2, B2 टाइप्स, और हमें पता है कि जब सिस्टम M, A2, B2 होता है, तो वो डेफिनेटली जोमेट्रिकल आइसोमारिज इसके दो आईसोमर्ज बनते हैं, कौन-कौन से हैं, एक तो सिस बनता है और एक टरांस बनता है, तो इसका मतलब इसके जोमेट्रिकल आईसोमर्ज कितने होंगे, दो होंगे, तो इस is your correct answer, नेक्स्ट ग्रेग्सट आप से पूछा गया है कि नुकलिक आमल में कौन सा क्रम है तो नुकलिक आमले के अंदर किसका क्रम पूछा है जो शुगर, बेस और फॉस्फेट वगरे जुड़े वे होते हैं उनका सिक्वेंस क्या है तो आपका यह जो सिक्वेंस रहता है वो होता है फॉस्फेट, शुगर, एंड बेस इसके बाद में जो अगला question हमसे पूछा गया है वो है ज्विटरायन, important question है, अच्छा question है, ज्विटरायन क्या है देखिए अमीनो आमले जो है वो जविटर आयन की फॉर्म में पाये जाते हैं यहाँ पर एक्जाम्पल जो आपको दे रखा है वो भी अमीनो एसिट्स का ही दे रखा है अगर मैं ओवरोल बात करूँ तो जविटर आयन ऐसा कोई भी आयन हो सकता है जिसके अंदर पॉजिटिव और नेगिटिव चार्ज दोनो प्रेजेंट होते हैं इसका मतलब जविटर आयन खुद इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है आप यहाँ पर देखिए कि NH3 पे पॉजिटिव चार्ज है तो ओवरोल अगर देखा जाए तो यह आयन होते हुए भी खुद इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है लेकिन इसके अंदर पॉजिटिव और नेगिटिव दोनो चार्ज प्रेजेंट होते हैं तो इस इस यह जविटर आयन एलकिल अमीन में नैट्रोजन परमानों की संकरित अवस्था क्या है तो ये आपको पता होना चाहिए ये मैंने प्राइमरी अमीन बनाया है आप सेकंडरी टर्शरी भी बना सकते हैं अगर मैं यहाँ पर इस nitrogen की संकरण अवस्था पता करना चाहूं, तो संकरण हम कैसे निकालते हैं, total number of sigma bonds plus जितने भी loan pairs उसके पास present होते हैं, तो अगर मैं यहाँ से निकालना चाहूं, तो nitrogen के पास देखे, 2 sigma ये रहे, 1 sigma ये रहे, 3 sigma bonds है, plus 1 इसका खुद का loan pair है, तो total कितने हो गए 4, इसका मतलब संकरण क्या आजाएगा, SP3, तो this is your correct answer, next question हम से पूछा गया है, methane amine की tilden अभी करमक से क्रिया कराने पर मुख्य उत्पाद का सूत्र है, यानि आपको methane amine की reaction करानी है, तो हमें पहले तो पता होना चाहिए, कि tilden's reagent होता क्या है, तो tilden's reagent होता है NOCl, तो NOCl के साथ आपको reaction करानी है किसकी, methane amine की, methane amine is what, CH3 NH2, तो जब हम tilden's reagent की reaction कराते हैं, methane amine के साथ, तो हमें alkyl halide मिलता है, यानि CH3Cl हमें मिलता है, main product के रूप में, तो यह आपका tild dense reagent है, इसको याद रखना, nitrosil chloride बोला जाता है NOCl, इसकी reaction आप methane amine से कराएंगे, तो alkyl halide आपको मिलने वाला है, next question में पूछा है, salicylic aml को soda lime के साथ गरम करने पर बनने वाला उतपाद कौन सा है, तो सबसे पहले हमें salicylic aml का formula पता होना चाहिए, तो salicylic aml क्या होता है बेंजीन के ऊपर एक CWH समू और इसके orthoposition पे OH समू, इसको बोला जाता है salicylic aml, कहा क्या है, salicylic aml को soda lime के साथ गरम करना है, तो what is soda lime, soda lime is a mixture of NaOH and CaO, यानि NaOH और calcium oxide का जो मिश्रन होता है, इसको हम कहते है, soda lime, actual में ये जो mixture है, इसको granular form में यूज किया जाता है, और ये CO CO2 को absorb करने का काम करता है, इसलिए इसको बहुत सारे anesthesia में, re-breathing systems के अंदर यूज किया जाता है, और यहां से आपको बता है, कि जब soda lime के साथ हम ट्रीट करते हैं, तो CO2 को ये उड़ा देता है, इसका मतलब कि हमें क्या मिलने वाला है, फीनॉल मिलने वाला है, तो आपका correct answer हो जाएगा, फीनॉल, next question है, what is netalite, netalite क्या है, देखो बच्चो netalite जो है, वो actual में alcohol और diether का mixture होता है, which is used as a substitute of petrol, that means हम इसको fuel की तरह use कर सकते हैं, तो netalite जो है, वो alcohol और diether का mixture होता है, तो finkelstein जो reaction है, वो actual में एक halogen exchange reaction है, halogen exchange reaction किसके साथ होती है, यहाँ पे आप लेते हैं, alkyl chloride या फिर alkyl bromide, यानि आप RCL ले सकते हैं, या फिर RBR ले सकते हैं, इनके reaction कराई जाती है, sodium iodide के साथ, dry acetone की presence में, तो acetone की presence में हम कराते हैं, reaction, और यहाँ से हमें मिलते हैं, alkyl iodide, तो आप देख रहे हैं, कि halogen exchange हो चुका है, यानि आपके पास जहाँ पे alkyl के साथ, alkyl group के साथ, पहले chloride या bromide था, वहाँ अब iodide आ चुका है, इसका मतलब कि halogen exchange हो चुका है, प्लस आपको यहाँ पे byproduct क्या मिलता है, NACL, या फिर अगर आप alkyl bromide ले रहे हैं, तो आपको byproduct मिल जाएगा sodium bromide, तो आपके पास यहाँ पे जो NAI होता है, यह acetone में soluble होता है, लेकिन NACL और NABR दोनों ही acetone में soluble नहीं होते हैं, इस reaction को Lee Chatelier principle जो है, वो forward direction में felicitate करता है, अब हम चलते हैं हमारे next question की तरफ, next question है, CH3Cl की NaNO2 प्लस HCl के साथ अभिक्रिया करवाने से क मिलेगा, तो हमें alkyl halide दे रखा है, यानि alkyl chloride दे रखा है, reaction किसके साथ करानी है, NaNO2 प्लस HCl के साथ हमें reaction करानी है, बहुत simple reaction है, actual में यह nitro alkane बनाने का method है, तो जब भी आप यहाँ से reaction कराएंगे, तो आपके पास मिलेगा nitro, यहाँ आपने methane लिया है, इसलिए nitro methane, otherwise nitro alkane बनाने का यह method है, तो nitromethane will be your correct answer. Next question is, कि chloroform के प्रकाश की उपस्तिती में oxykaran से क्या बनता है? देखिए, जब भी आप chloroform को प्रकाश की उपस्तिती में oxykaran करवाते हैं, तो वहाँ से एक बहुत ही poisonous gas मिलती है हमारे को, जिसका नाम है phosgene. क्लोरोform का formula क्या होता है? CHCl3, यानि एक carbon के साथ एक hydrogen और तीन chlorine परवानू जुड़ेवे होते हैं, तो this is your chloroform. जब आप इसका oxygen के साथ oxygen करवाते हैं, तो यहाँ से oxygen जो है, वो इसके साथ जुड़ जाता है, और HCl का molecule बहार निकल जाता है, और जो gas हमारे पास बनती है, which is known as phosgene COCl2, इसका formula होता है, और यह phosgene gas हमारे पास बनती है, अब आप देखिए यहाँ पे कि यह जो oxygen हो रहा है, actual में यह free radical mechanism से reaction प्रोसीड करती है, free radical mechanism का मतलब है, कि यह sunlight की presence में होगी, और sunlight की presence में होगी, इसलिए हमेशा यह जो chloroform है, अगर आप अपनी labs में काम करते हैं, तो आपने धान दिया होगा, कि chloroform की जो bottles है, वो हमेशा डाक कलर की होती है, ताकि sunlight उनके direct contact में आए, oxygen उनके direct contact में आए, और हमेशा उने अंधेरे में रखा जाता है, और डाक कलर की bottles में स्टोर करके हम इनको रखते हैं, तो this is about phosgene, बाकी के जो options है, वो भी सुलफर की ये gas है, मस्टर्डड़ गैस है, इसकी जो प्रिटिश के खिलाफ इसको यूस किया था वर्ल्ड़ फर्स्ट में और ये इस गैस जो है, नख की आपकी आपको नुकसान पहुंचाती है और आंखे चली जाती है इससे, तो ये है मस्टर्ड़ गैस, next option बे बात तो tear gas जो है इसका formula होता है CCL3 NO2, ठीक है? CCL3 NO2, tear gas आप सब जानते हैं, अश्रू के जो गोले दागे जाते हैं, generally police force ऐसा काम करती है, तो CCL3 NO2, अगर मैं इसका नाम लिखना चाहूँ, तो क्या लिखेंगे? देखो, अगर ये CHCL3 होता, तो आप इसको क्या बोलते? ये CHCL3 NO2, तो हम इसको बोल सकते हैं, नाइट्रो क्लोरो फॉर्म, या फिर आप इसका आयोपीएसी नाम लिखना चाहें, तो कितने chlorine attached है? तीन, तो हम इसको बोल सकते हैं, ट्राइट्रो नाइट्रो मीथेन, तो ये भी इसका नाम, आयोपीएसी नाम है, इसके बाद में हम च प्लस H2 का जो मिक्स्चर होती है, इसे हम कहते हैं, वाटर गैस, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे, फॉसजीन का फॉर्मूला आपको मैंने बताई दिया, COCl2 होता है, टीयर गैस जो है आपके पास, CCL3 NO2 है, इनके फॉर्मूलाज आप लोग नोट कर लेना, C2H4Cl, होल ट गैस रोडते ही, आप हसने लग जाते हैं, तो ये आपका लाफिंग गैस का फॉर्मूला होता है, तो यहां आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, फॉसजीन, So, moving toward next question, section A का question number 1 आप complete कर चुके हैं, जिसमें 16 MCQs हमने देखे थे, अब हम second question करेंगे, fill in the blanks वाले, यानि जो fill up वाले questions हैं, आपके पास total रहने वाले हैं, 10, तो उनी पे हम बात करेंगे अभी, पहला question है, आपके पास, 1 kg विलायक में घुले हुए, विले के मोलों की संख क्या कहलाती है, मोललता कहलाती है, यहीं अगर आपसे ये पूछा होता कि एक लिटर विलियन में घुले हुए, विले के मोलों की संख्या, तब आप यहां भी क्या बताते, मोललता आंसर बताते, clear है, इसके बाद में second question जो आपसे पूछा है, डेनियल सेल का विद्युत वा क्या होता है, जो chemical energy को electrical energy में convert करता है, अब आपका यह जो डेनियल सेल है, इसके अंदर zinc का anode होता है, और copper का cathode होता है, और इसका जो EMF है, यानि विद्युत वाहक बल है, वो 1.1 volt होता है, अगला सवाल हमारे पास है, किसे अभी क्रिया के वेग व्यांजक में प्रियुक् तसांदरताओं के घातांकों के योग की बात करें, तो वो कहलाता है हमारा अभी क्रिया की कोटी, यानि order of reaction, अगला प्रशन है हमारे पास अनुचुम्ब कत्व का कारण किन इलेक्ट्रोनों की उपस्थिती है, अब आप सभी को पता है, अभी अभी हमने बात करी थी, कि अ अनुचुम्ब कत्व का कारण होता है, अगर आपके पास अउगमित इलेक्ट्रोन नहीं है, यानि सारे के सारे इलेक्ट्रोन युगमित हैं, तो फिर वो पदार्थ कहलाता है, प्रती चुम्ब की है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, अगला सवाल है हमारे पास, समन्वे स अंख्या चार के लिए, यानि कॉडिनेशन नंबर अगर चार है, तो उसके लिए दो विन्यास संभव है, वो दो विन्यास कौन कौन से हैं, पहला चतुश फलकी और दूसरा वर्ग संतलिय है, यानि अगर आपके पास चार लिगेंट जुड़े होए हैं, तो हाइब्रिड है, इसका मतलब आपके पास जो विन्यास है, यानि जो जुमेटरी है, वो क्या होगी, चतुश फलकी है, मतलब टेटराहिडरल होगी, और अगर हाइब्रिडाइज़ेशन डी-स्पी-2 आता है, तो स्क्वेर प्लेनर जुमेटरी होगी, यानि वर्ग संतलिय होगी, नेक्स प्रोटीन अमीनो अमलों के बहूलक है, जो आपस में जुड़े होते हैं, यानि आपस में किस से जुड़े वे होते हैं, तो आप सबको पता है कि प्रोटीन्स जो है, वो अमीनो अमलों से मिलकर के बने हैं, जैसे हमारे शरीर की सरंचनात्म की काई कोशिका है, वैसे इन प बड़ी शरंकलाइें बनाते हैं, जिन्हें कहते हैं, प्रोटीन्स. अब अगर मैं आपसे बात करूँ, तो यह जो अमीनो अमल है, मैं स्ट्रक्चर ड्रॉ करती हूं यहां पर, किनी भी दो अमीनो अमलों की बात हम करते हैं, उन्हें जोड़ करके देखते हैं, तो यह मैंने किसी भी एक amino acid का example लिया है तो दो amino acid के molecule है यहां पर यह आपस में जूडते हैं और एक water molecule यहां से बाहर निकल जाता है जैसे यह water molecule यहां से बाहर निकलेगा तो हमारे पास यह जो नया molecule बनेगा इसे हम कहेंगे dipeptide क्या कहेंगे हम dipeptide और अब आप नया bond देखें किसके बीच में बन चुका है C double bond O वाले carbon और NH2 वाले nitrogen की बीच में एक नया bond बना है यह जो bond है CONH जो नया bond बना है इसी को हम कहते हैं peptide bond इसका मतलब यह जो proteins हैं जो amino amino के बहुलक होते हैं वो आपस में किस से जुड़ेवे होते हैं peptide बंद से जुड़ेवे होते हैं और peptide बंद किसे कहते हैं इस बंद को हम peptide बंद कहते हैं आगे चलेंगे carbon पर्मानों की संख्या बढ़ने से alcohol के क्वेधनांग क्या हो जाते हैं बढ़ जाते हैं या कम हो जाते हैं तो देखिए जैसे जैसे number of carbon बढ़ता जाता है वैसे वैसे alcohol के जो क्वेधनांग हैं वो भी बढ़ते जाते हैं क्यों क्योंकि number of carbon बढ़ने की वज़े से जो वंडवाल forces है वो बढ़ जाते हैं उसका reason क्या है क्योंकि surface area बढ़ जाता है तो surface area बढ़ने की वज़े से वंडवाल forces बढ़ेंगे और जब forces बढ़ेंगे तो उनको तोड़ने के लिए energy भी जाधा चाहिए होगी इसका मतलब boiling point जो है इनके increase हो जाते हैं next question है हमारे पास chloroform का IUPAC नेम क्या है तो अभी हमने जब tear gas का IUPAC नेम पढ़ा था तो अब आप chloroform का IUPAC नाम तो खुद लिख सकते हैं एक बार कोशिश कीजिए देखिए यहाँ पर एक carbon के साथ एक hydrogen है और तीन chlorine जुड़े हुए हैं तो हम क्या लिखेंगे ट्राइ ख्लोरो और इसके बाद में यह किससे बना होगा methane से हमेशा नाम ऐसा लिखा कीजिए कि इसका आप parent compound ढूंड़े किस से बना हुआ है methane से बना है इसके तीन hydrogen की जगह पर हमने तीन chlorine लगा दिये हैं तो इसका मतलब इसका नाम क्या लिख सकते हैं हम ट्राइ ख्लोरो methane अगला question है हमारे पास वे अनू जो अपने दरपन प्रतिवींब पर अध्यारोपित नहीं हो सकते हैं अनू कहलाते हैं यानि कौन से अनू कहलाते हैं उसके हम बात करते हैं अभी तो ऐसे अनू जो अपने दरपन प्रतिवींब पर अध्यारोपित नहीं हो सकते हैं तो active compounds होते हैं, वो अपनी mirror image पे कभी भी superimposed नहीं होते हैं, तो यह correct answer will be Karel. Next question is, C2H5Br plus 2Na in the presence of ether gives what? तो हमें यह reaction का answer लिखना है, अब आपको पता है, कि यह जो reaction है, इसका use किया जाता है higher alkane बनाने के लिए, यानि यहां से जो हमारा final product बनेगा, वो बनेगा C2H5C2H5 plus 7 में आपका NaBR byproduct बनेगा, यह reaction का कुछ नाम भी है, इसको हम कहते हैं, वोड्स reaction, क्या कहते हैं, वोड्स reaction, तो बचों, जो यह name reactions आती हैं यह तो आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि यह चोटे questions में भी पूछी जा सकती हैं, तो यह चोटी-चोटी जो reactions हैं, इनको आप ध्यान में रखिए, तो यहां हमारा, जो second question है, section A का, वो complete हो जाता है, अब हम चलेंगे third question की तरफ, तो अब हम शुरू करने वाले हैं third question, जिसमें हमें very short questions पूछे गए हैं, जो हमारे पास total 8 questions होंगे, पहला question है, हमारे पास K4 FECN6 के लिए want of gunang का माल लिखिए, want of gunang basically क्या होता है, आपके पास जो भी complex दिया हुआ हो, आप उसमें number of moles देखिए, कितने हैं, और अगर आप उसको dissociate कर देंगे complex को, तो dissociation के बाद में कितने moles मिलेंगे आपको, तो number of moles after dissociation and before dissociation का जो ratio होता है, वही कहलाता है want of gunang, तो अगर मैं इसके लिए बात करूं, तो आप देखिए, कि अगर मैं dissociation से पहले की बात करूं, तो इसके अंदर K4 FECN6, पुरा का पुरा एक ही mole है, तो पहले तो एक ही है, लेकिन अगर मैं dissociate कर दूंगी इसको, तो आ एक हमारे को ये पूरा का पूरा complex मिलेगा, इसका मतलब कि अब हमारे पास कितने moles हो चुके है, total 5 moles हो चुके है, 4 प्लस 1, तो ये कितने हो गए total 5 moles, यानि after dissociation हमारे पास total कितने moles होंगे 5, और before dissociation कितना था, एक तो इसका मतलब, वंट हो फेक्टर हमारे पास क्या क्या कहलाता है, तो वो अनुपात कहलाता है, mole fraction या फिर mole भिन, अब ये mole भिन क्या है, कि आपके solution में जो भी solute present है, वो solute के moles upon में total moles, तो इनका जो रेशो है, वो कहलाता है हमारा mole fraction, next question पे चलेंगे, फेराडे के विद्यूत अपगटन के प्रथम नियम के अनुसार का सू application है, या मैं कहूँ, electrolysis का basically, कि आप जो metals है, उनका purification कर सकते है, electrolysis करा करके, जैसे आपके पास copper का कोई impure electrode है, ठीक है, अब आपने क्या करा, electrolysis करवाया, वो किसी दूसरे electrode पे metal जो है, वो जाकर के deposit हो रहा है, वो impurities जो है, वो solution में घुल जाएंगी, अब ये pure copper कितना deposit हु कहता है, कि ये जो मात्रा deposit होगी, वो किसके बराबर होगी Q, आवेश के बराबर, यानि कितना आवेश उसमें प्रवाहित हो रहा है, उस पे depend करेगा W, तो W is directly proportional to Q, और आपको पता होगा, कि यहीं से जब हम ये proportional का sign हटाते हैं, तो हमारी पास Z एक constant आता है, जिसको हम electrochemical equivalent कोलते हैं, तो Z Q के equal होता है, और आप सब जानते हैं, कि इसको Q को हम क्या लिख सकते हैं, IT लिख सकते हैं, Q is equal to IT होता है, तो यहां से Z क्या निकल करके आता है, W upon IT, तो electrochemical equivalent से related, जो आपको MCQ में question पूछा गया था, वो यहीं से है, इसके बाद में next question है, हमारे पास D-Block तत को सामाने electronic विन्यास क्या होता है, N-1D, 1-10, यानि D में एक से लेकर के 10 electron हो सकते हैं, और NS-122, यानि जो आपका S उपकोश है, उसके अंदर 1-2 electron हो सकते हैं, जैसे कि मैं आपको विन्यास लिख के बताती हूं, मैगनीस का, तो MN का, जब आप electronic configuration लिखते हैं, तो आपको प 4-1 का मतलब 3D, तो D 3 होगा, और इसमें total कितने electrons हैं, 5 electrons हैं, next question है हमारे पास, FeH2O whole 5NO, 2 plus संकुल में, आइरन की समन्वय संख्या क्या है, यानि इसका coordination number क्या है, तो जब आप इसकी समन्वय संख्या निकालेंगे, तो आपको क्या देखना है, बेसिकलिए कि यहाँ पे यह एक NO जुडा हुआ है, नाइक्ट्रोसल लिगेंड लगा हुआ है, इसका मतलब आइरन का coordination number क्या हो जाता है, यहाँ पे 6, तो यह बहुती easy question है, next question है, हमारे पास vitamin B12 किस तत्व का बना उप सह स्योजक योगिक है, तो यह information based question है, और आपको याद रखना है, कि vitamin B12 जो है, इ तो दूद में lactose पाई जाती है, हम सभी जानते है, नाइट्रो बेंजीन का अपचयन, SN plus HCL से कराने पर क्या होता है, यह भी काफी important question है, और कहीं ना कहीं पोची लिया जाता है, तो सबसे पहले हमें नाइट्रो बेंजीन का formula पता होना चाहिए, तो नाइट्रो बेंजीन is बेंजीन के उपर नाइट्रो समू लगा हुआ है, इसको हम कहते हैं नाइट्रो बेंजीन, अपचयन कराना है, SN plus HCL की प्रेजन्स में, जब नाइट्रो बेंजीन का अपचयन होता है, तो यह NO2 किस में convert हो जाता है, NH2 में convert हो जाता है, तो यहां से आपको क्या मिल जाता है नाइट्रो बेंजीन से अनिलीन मिल जाता है, यह जो कमपाउंट बना है बच्चे इसको बोलते हैं अनिलीन, तो हमारे पास नाइट्रो बेंजीन से क्या मिल गया, अनिलीन, तो अब हम स्टार्ट करते हैं हमारा सेक्शन B, सेक्शन A में कम्प्लीट कर चुके हैं, सेक्शन में तीनो टाइप के questions हमारे हो चुके हैं, अब हम section B start करते हैं, section B में हमसे पूछे चाहेंगे short answer type questions, पहला question देखे, एक विद्यूतन अपघट्या विले के 2 ग्राम को 100 ग्राम बेंजीन में घोलने पर इसके हीमांक में 0.80 Kelvin की कमी हो जाती है, यानि हीमांक अवनमन का सवाल है यहां से हमें समझ में आ गया, बेंजीन का हीमांक अवनमन स्थिरांग हमें दे रखा है, 5.12 Kelvin किलोग्राम पर मोल, विले का मोलर द्रव्यमान ग्यात कीचिए, अब आप देखे, यहां पे आपको क्या-क्या दिया हुआ है, एक विले दे रखा है, उसकी मातरा दे रखी है, यानि आपने एक विलायक लिया, विलायक कौन है, बेंजीन है, कितना है विलायक, 100 ग्राम, 100 ग्राम बेंजीन के अंदर आपने 2 ग्राम कोई विले मिलाया, और जब आपने विले मिलाया, तो इसके हीमांक में कितनी कमी हुई, 0.80 Kelvin की कमी हो जाती है, और इसका जो हीमांक अ मोलर द्रवयमान कितना है यह हमें पता करना है तो देखिए इसके लिए हमाएं पास फॉर्मुला क्या होता है ma is equal to 1000 kf wa upon delta tf wb अब यहाँ पे यह जो फॉर्मुले में values रखी गई है यह क्या है यह हमें पता होना चाहिए तो देखो kf क्या है यह kf जो है हमारा यह हीमांक अवनमन स्थिरांख है ठीक है wa क्या है यह हमारा विले का द्रवयमान है जित्ता भी विले हमने घोला है जैसे हमने 2 ग्राम विले घोला था 100 ग्राम बेंजीन के अंदर तो यह विले का द्रवयमान है ΔTF है, हीमांक में अवनमन कितना हुआ, तो वो ΔTF है और WB क्या है आपके, विलायक का द्रवयमान WB है, अब आप इसमें वाल्यूस पुट कर दीजिए, तो 1000 इंटू, अब आप देखे, के-फ की वैल्यू हमें क्या दे रखी दी, 5.12, विले का द्रवयमान कितना है, 2 ग्रै साता है, 128 ग्रैम पर मूल, आप लोग खुद इसका कालकुलेशन करके देखेगा, काफी अच्छा कॉंसेप्ट है स्थिर्क वाथी मिश्रण और बच्चे बहुत ही कन्फ्यूज रहते हैं इसके बारे में, तो अभी हम पढ़ेंगे, दो या दो से अधिक द्रवों का मिश्रण जिनकी द्रव और वाश पवस्था में संगटन समान हो, अर्थार्थ जो अव्यवों के संगटन के प्रभावित हुए बिना एक निश्चित ताप पर उबलता है, वो कहलाता है स्थिर्क वाथनांक मिश्रण, अब आप यहाँ प बना यहाँ उप कर सकते हैं, छीक है और यह जो मिश्रण है यहाँ पूछा गया है कितने प्रकार के होते हैं, तो दस इज शी ओर आंसर कि यह दो टाइप ki होते हैं, नियूंतम क्वथनांकी स्थिर्क वाथी और उच्छितम क्वथनांकी स्थिर्क वाथी मिश्रण, अब म तो जो द्रव है, वो लिक्विड इसे गैशिय स्टेट में जाने लग जाए, वो जो टेमपरेचर होता है, उसको हम कहते हैं, बॉइलिंग पॉइंट या फिर कुथनांग, एक और परिभाषा जो इसकी स्टेंडर्ड डेफिनेशन है और बहुत प्यारी डेफिनेशन है, देखे, जब भी आप एनरजी देते हैं बहार से, टेमपरेचर वढ़ाते हैं, और वो लिक्विड गैस में कनबर्ट होना शुरू होता है, तो जो गैस है, वो जो वाश्प है, वो एक दाब लगाती है उस लिक्विड के उपर, उसको बोला जाता है वाश्प दाब, तो ज स्थिर कवांति स्थिर का मतलब Constance, कवांति का मतलब इसका बातनांक है तो यह यानि इसका बातनांक नो फिक्स है, अब कवांतनांक फिक्स है, आप देखिए इनोंने इक बहुत इंपार्टेंट पॉन्ट यहां पर लिखा है यह प्रभाजी आस्वन के द्वारा आप प्र यह मिश्रण हमारा न्यून्तम क्वैथनांग की मिश्रण कहलाता है अब मैं आपको समझाती हूं इसमें है क्या आपने एक मिक्स्चर बनाया जिसमें 95% एलकोहॉल है और 5% इसमें वाटर है अब आप सभी को पता है कि यह जो वाटर है इसका बॉइलिंग पॉइंट 100 डिगरी सेल्शियस होता है और जो एलकोहॉल है इसका जो बॉइलिंग पॉइंट है वो होता है 78.5 डिगरी सेल्शियस ठीक हो गई बात, तो ऐलकोहॉल का जो क्वेथरांग है वो है 78.5 डिगरी सेल्शियस और वाटर का जो क्वेथरांग है वो है 100 डिगरी सेल्शियस जब हमने इन दोनों को मिला दिया एलकोहॉल और वाटर को अब जो हमारे पास सल्यूशन बना है जब हम इसका बॉइलिंग पॉइंट देखते हैं तो वो निकल करके आता है 78 डिग्री सेल्शियस ठीक हो रही ये बात 78 डिग्री सेल्शियस इसका मतलब पहले तो आप ये देखिए कि बॉइलिंग पॉइंट जो एलकोहॉल का था और जो वाटर का था उससे कम बॉइलिंग पॉइंट आया है हमारे नए वाले मिश्रण का इसलिए इनको बोला जाता है न्यूनतम क्वधनांकी मिश्रण इसका मत मिश्चित अनुपात में घटकों को मिलाने पर ही बनते हैं ऐसा निये कि अंडशंट कुछ भी मिला दिया हमने तो स्थिरक्वाथी मिश्रण बन जाएगा नहीं 95% एलकोहॉल और 5% वाटर ही लेना है तब ही स्थिरक्वाथी मिश्रण का निर्मान होगा तो यह हमारा बना न्यूनतम कुछ भी मिश्रण इसका मतलब न्यूनतम क्यों बोला क्योंकि हमने घटक लिये हैं अलकोहॉल और वाटर दोनों से ही कम कुछ भी मिश्रण का अब इस पॉइंट को समझते हैं कि प्रभाजी आस्वन द्वारा प्रथक क्यों नहीं किया जा सक तो प्रभाजी आस्वन होता क्या है यह एक ऐसा मेथड है जिसमें दो ऐसे लिक्विड्स जो मिसिबल है और ऐसे लिक्विड्स लिये गए हैं जिनके कुछ अलग-अलग है तो जैसे हम टेंप्रेचर देना शुरू करते हैं और जिसका कुछ ना कम होता है वह जल्दी एव प्रभाजी आस्वन के द्वारा अलग नहीं कर पाएंगे तो यह आपका कहलाता है स्थिरकवाथी मिश्रण तो दो या दो से अधिक द्रवों का मिश्रण होता है जिनकी द्रव और वाश्प्रवस्ता में संगठन समान होता है और संगठन के प्रभावीत हुए बिना एक निश्चित ताप पर ये उबलते हैं, इसलिए ये जो हैं, ये कहलाते हैं हमारे स्थिरकवाथी मिश्रण, और प्रभाजी आस्वन के द्वारा अलगिने नहीं किया जा सकता है, दो प्रकार के हैं, न्यूंतम और उच्चतम क्वथनांकी मिश्रण, उच्चतम क्वथनांकी म अगला सवाल है, अभिक्रिया 2A plus B gives product, इसके लिए हमें अफकलन वेग समीकरन लिखनी है, यानि दिफरेंशियल rate equation हमें लिखनी है, अब आप देखिए, 2A plus B gives product, यह हमें दे रखी है, एक अभिक्रिया दी हुई है, अब आप जब इसके लिए rate equation लिखेंगे, तो देखिए, जो भी reactants होते हैं, इनके लिए जब आप rate लिखते हैं, तो हमेशा minus का sign लगाया जाता है, तो minus, यहाँ पे इनके जो भी number of moles देवे होते हैं, उनको हमें लिखना है, ऐसे, 1 by 2, D A upon DT is equal to minus, यहाँ पे इसके आगे कुछ नहीं है, मतलब 1 है, तो मैं कुछ भी नहीं लिखू मैं माइनस, D B upon DT is equal to K, यह हमारा rate constant है, अब आप देखिए, हमारे बास कितने reactants है, 2, A और B, A कितने moles दे रखें, 2, यह इसकी पावर में चाहेंगे, तो A का बन जाएगा, square और B के पावर में बन जाएगा, तो कुछ नहीं, तो K A square B, यह इसके लिए हो जाएगी हमारी rate equation देखिए, माइनस, 1 by 2, D A upon DT is equal to, माइनस, D B upon DT is equal to, K A square B, अगला question है, हमारे पास, कॉपर सलफेट की potassium, फेरो साइनाइड के साथ होने वाली अभीक्रिया का समीकरण दीजिए, यहाँ पे एक बात ध्यान दीजिए, आपको लिखके दिया है, फेरो साइनाइड, तो फेर इरन की oxidation state plus 2 होती है, और जब भी iron की oxidation state plus 3 होती है, तब हमेशा फेरी यूस किया जाता है, तो यह reaction दे रखिए, आपको copper sulfate की reaction, potassium, फेरो साइनाइड के साथ, आप यहाँ से iron का oxidation state calculate कर सकते हैं, देखो, 4K plus, यानि potassium पे total charge कितना है, plus का 4, मतलब इस complex पे कितना आएगा, minus 4, य इसलिए इसको बोला जा रहा है, फेरो साइनाइड, copper sulfate की reaction होगी इसके जाद, तो आपको क्यो प्रिक फेरो साइनाइड, यह complex देखने को मिलेगा, और साथ में potassium sulfate बनेगा, अगला question हमसे पूछा गया है, मैगनीज तत्वे की plus 3 ऑक्सीकरन अवस्था में, थर्ड आइन ए इनृपी का मान अथ्यादिक होता है, यानि आई इनृजेशन एन्ःथिक की बात कर रहा है यह, तो आइन एन्ःथिक क्या है, किसी भी तत्वे से इलेक्ट्रोन बहर निकालने के लिए जो दी जाने वाली उरजा उसको हम कहते हैं आइनO अब यह कह रहा है कि इसका तीसरी जो आइनन एन्थेल्पी उसका मान अत्यदिक होता है सबसे पहले हम MN का इलेक्ट्रोनिक कॉन्फिग्रेशन लिखते हैं विच इस 3D5-4S2 तो आपको पता है कि पहली आइनन एन्थेल्पी यानि फॉर्स्ट इन्थेल्पी या पोटेंशल क्या होगा जब इस एस में से एक इलेक्ट्रोन बहर जाएगा सेकंड इन्थेल्पी क्या होगी जब इस एस में से दूसरा इलेक्ट्रोन बहर जाएगा अब आप देखें कि तीसरा electron D5 अर्दपूरित विन्यास है तो तीसरा electron आप कहां से निकालेंगे 3D5 से यानि इसका जो अर्दपूरित विन्यास है वो डिस्टाब हो जाएगा तो इसलिए third ionization enthalpy जो है उसकी value high होती है यही यहां लिखा हुआ है third ionization विभव में electron अर्दपूर भरे स्थाई विवस्था में से निकालने के कारण यह जो enthalpy है इसकी value high होती है अगला question है हमारे पास निम्न आयन में संकरन अवस्था आकरती और चुम्बकिय प्रकरती बताईए संकरन अवस्था का मतलब क्या है hybridization बताना है आपको आकरती का मतलब शेप बताना है और चुम 3 प्लस यह आपको आयन दे रखा है तो अगर मैं CR 3 प्लस की बात करूं पहले CR का electronic configuration लिख लेते हैं 3D5 4S1 अर्दपुरित दिखाते हैं हम अब CR 3 प्लस की बात करूं तो 3 electron निकाल दीचे यहां से तो कितने electron बचेंगे 3 electron बचेंगे 2 electron D से और 1 S से बाहर जा चुका है तो this is 3D3 अब आप देखें इसके पास 3 electron है तो हम इनको फिल करते हैं 3 electron फिल कर दिये D में 2 D हमारे पास खाली है आगे हमारे पास S खाली है और फिर हमारे पास P भी खाली है हमारे पास ligand कितने है 6 एक ligand यहां जुडेगा एक यहां जुडेगा एक यहां और 3 ligand यहां तो hybridization हमारे पास क्या हो जाएगा, D2-SP3 hybridization हो जाएगा, D2-SP3 hybridization है, इसका मतलब geometry क्या हो जाएगी, octahedral हो जाएगी, और आप यहाँ देखिए कि इसके अंदर अयूगमित electron है या नहीं, अयूगमित electron उपस्तित है, इसका मतलब यह चुम्बकिय प्रकरती इसकी क्या होगी, अनुचुम्बकिय रहेगा, तो यह यहाँ लिखा हुआ है, CRN363+, में chromium 3+, आयन के रूप में उपस्तित है, आप देखिए, D2-SP3 hybridization है, और अयूगमित electron होने की वज़े से, इसके अनुचुम्बकिय कहा जाता है, अगला question है, हमारे पास protein की विक्रती करण को एक उधारन स सहीद समझाइए, एक example आपको दे रखा है, कि अंडे की सफेदी में गोलाकार और घुलनशील अल्बूमिन protein होती है, जब इसे प्रबल अमल या शार के साथ मिलाकर गरम करते हैं, तो इसका सकंदन हो जाता है, और यह protein विक्रत होकर थो सवस्था में बदल जाती है, आपको protein का formation करते हैं, वो peptide bonds definitely break हो जाते हैं उनके बीच से, और जो protein है वो किस में बदल जाता है, amino acid में बदल जाता है, तो protein का जो विक्रती करण है, वो तीन तरीकों से किया जा सकता है, या तो आप heat दे दीजिए बहुत ज़्यादा protein को, तब उसका denaturation हो जाता है, या फिर आप उसको vigorously shake कीजिए, या बहुत ज़्यादा अगर आप उसको shake करेंगे, तब भी protein का denaturation हो जाता है, या फिर आप उसे acid या base के साथ ट्रीट कर सकते हैं, तो ये भी protein के denaturation का एक तरीका है, एक्जांपल क्या दे रखा है, अब आपने देखा होगा कि एग जो है, वो पहले तो liquid form में होता है, एक के अंदर का जो protein है, वो liquid होता है, लेकिन जब आप उसको boil करते हैं, तो protein denature हो गया, और अब जो protein है, वो amino acid में convert हो चुका है, इसलिए वो जो protein है, उसका सकंदन हो गया, और वो किसमें बदल जाता है, थो सवस्था में बदल जाता है, नाउ मूँव तो दे नेक्स्ट क्वेस्चन, तॉलिन अभिकरमक द्वारा, एल्डिहाइड और कीटोन में विभीद कैसे करेंगे, तो तॉलिन्स रिएजेंट जो है, एल्डिहाइड और कीटोन में डिफरेंस करने के काम में आता है, ये एल्डिहाइड का तो oxidation करा देता है, लेकिन कीट नहीं देता है, तो एल्डिहाइड का oxidation करवाते हैं, टॉलिन्स रिएजेंट याद रखना, केटोन का oxidation नहीं करवाते हैं, अब ये टॉलिन्स रिएजेंट है क्या, टॉलिन्स रिएजेंट होते हैं, अमोनियेटेड सिल्वर नाइट्रेट, तो अमोनियेटेड सिल्वर ना है हमारे पास डायमीन सिल्वर हाइड्रोकसाइड क्लियर है यहां पर आपको ध्यान देने वाली बात यह है कि एजी का उक्सिडेशन स्टेट है प्लस वन अब आप देखिए रियाक्शन होने के बाद एल्डी हाइड कनवर्ट हो चुका है किसमें काबॉक्जलिक असिड में और यह जो एजी प्लस था यह चला गया है सिल्वर में ग्यानी कि ऑक्सिडेशन किसका हुआ एल्डी हाइड का रिडक्शन किसका हुआ एजी का एजी प्लस से चला गया है एजी जीरो में यानि इसका हो गया है यहाँ पे रिडक्शन साथ में अमोनिया गैस रिलीज होती है और वाटर निकलता है तो यह था हमारा टॉलेंस रिएजिंट तो टॉलेंस रिएजिंट एल्डी हाइड के सा reaction देता है अब यह जो यहां पर रजद दर्पन परिक्षन दिया हुआ है इसको समझते हैं देखिए AG प्लस से किस में गया AG में यानि यह जो सिलवर है यह हमारे पास यहां पर बनने लग गया है आप जिस भी टेस्ट ट्यूब में यह टेस्ट कंड़क्ट कर रहे हैं वहां क्या होगा यह जो सिलवर है यह इसके कौनों पर डिपोजिट होना शुरू हो जाएगा और जब यह सि तो बोला जाता है सिलवर मिरर टेस्ट या फिर रजद दरपन परिक्षण क्लियर हो गई बात तो यह हमारा टॉलिंस रिएजेंट का क्वेस्चन हुआ नेक्स्ट क्वेस्चन हमें दे रखा है निम्यरासाइनिक अभिक्रियाओं को पूरा कीज़ें तीन रियक्शन आपको दीवी हैं सबसे पहली है अलकाइल आयोडाइड की रियक्शन करवा रखी है सिलवर फ्लोराइड के साथ सेकिंड रियक्शन में आपको सॉल्ट दे रखा है और रियक्शन करवा रखी है अलकोहॉलिक के साथ हमें इन तीनों रियक्शन के प्रॉडिक्ट बताने है तो चलिए फर्स्ट रियक्शन जो है इसके अंदर आर आई और एग्शन करके क्या बना रहे हैं आर एफ यानि अलकाइल फ्लोराइड बनाने का मैथड है य रियक्शन को यह जो रियक्शन इसे बोला जाता है स्वार्ड रियक्शन तो आपने थोड़े दिर पहले फिंकल्स्टीन रियक्शन पड़ी थी उसके अंदर हमने हैलोजन एक्स्टीन होते विए देखा था और वह आपने देखा था अलकाइल आयोडाइड बनाने का अब हम सेकंड रियाक्शन की बात करते हैं, तो यहां पर आप देखें, CS3, CH2, COO, AG की रियाक्शन बी आर्टू के साथ हो रही है, तो यहां से CS3, CH2, BR, यानि अलकाइल ब्रोमाइड आपको मिलता है, साथ में AGBR का सॉल्ट मिलता है, और CO2 गास रिलीज हो जाती है, यह जो र रियाक्शन है, यह तो आप सबको आनी ही चाहिए, अलकाइल क्लोराइड की रियाक्शन अलकाहॉलिक के वेच के साथ करवा रखी है, आपको पता है कि अलकाहॉलिक के वेच का फंक्शन क्या होता है, माइनस ओफ HX, इसका मतलब क्या है, कि जिस भी कार्बन पे हेलोजन और यह किस में कनवर्ट हो जाता है, अगर यहाँ पे अलकाहॉलिक के वेच की जगए, अगर आपने एक्वस के वेच यूज करा होता, तो आपको क्या देखने को मिलता है, सी एल की जगए एक वेच लग जाता, इसका मतलब नुक्लियोफिलिक सबस्टिजूशन रियाक्श यहाँ पे वी तीन रियाक्शन दी वी हैं और हमें इनके प्रोड़ेक्ट लिखने हैं, तो फॉस्ट रियाक्शन देखिये, CS3C-L, यानि अलकाहिल क्लोराइड के रियाक्शन किस के साथ है, सिल्वर साइनाइड के साथ है, और यहाँ से हमें क्या मिलता है, आइसलोसाइना यहाँ है, ONO, साथ में KBR बाहर निकल जाता है, ध्याम देने वाली बात यह है, कि आपको यहाँ पे BR हटा करके NO2 नहीं जोड़ना है, एक्च्वल में यह कहां से जुड़ता है, और ऑक्सिजन से जुड़ता है, तो ONO बनता है, यहाँ पे CN नहीं जुड़ता है, नाइट् यहाँ पे हमको इतायल नाइट्राइट मिलता है, इसके बाद में जो थर्ड रियक्शन है, उसके अंदर आपको दे रखा है, एनिलीन, रियक्शन किसके साथ करा रखी है, अब आपको पता है कि जब भी एनिनो 2 के साथ रियक्शन होगी, किसकी NH2 की, तो यहाँ से हमेशा आपको डायजोनियम सॉल्ट मिलेगा, इस रियक्शन को तो आप बिल्कुल अपने दिमाग में बिठा लीजिए कि जब भी इस तरीके की अमीन की रियक्शन, जैसे यह अरोमेटिक अमीन है, इसको हम अनिलीन बोलते है, तो अमीन कोई भी टाइप का हो, एनिनो 2 प्लस HCl के के बाद में सेकिंड स्टेप में क्या कर रखा है, कॉपर की सॉल्ट के साथ रियक्शन करवा रखी है, और यहां से आपको मिल रहा है ब्रोमो बेंजीन, अक्चुल में यह भी एक नेम रियक्शन है, सैंड मेयर रियक्शन बोला जाता है इसको, तो यह सैंड मेयर रियक्श complete होती है next question है हमारे पास chloro benzene से phenol बनाने की रासाइनिक अभी क्रिया लिखिए chloro benzene से phenol डाउ प्रोसेस के द्वारा बनाया जाता है तो यह डाउस प्रोसेस है इसको आप ध्यान रखना डाउस प्रोसेस क्या कहता है क्लोरो benzene की reaction करानी है आपको NaOH के साथ इसका temperature और प्रेशर जो है वो बहुत स्पेसिफिक है इसको ध्यान रखना 623 Kelvin temperature है और 300 atmospheric यहां पर प्रेशर है तो इसकी जब हम reaction करवाते हैं तो हमें एक phenoxide iron मिलता है phenoxide iron को आगे जब हम HCL के साथ रीट कराते हैं तो यहां से NaCl बहर निकल जाता है और हमें मिलता है phenol यहां से direct आपको phenol नहीं बनाना है पहले पनेगा phenoxide iron phenoxide iron की reaction से कराएंगे या acidic medium देंगे H plus लिखा हुआ आजाए या H plus in the presence of water लिखा आजाए कुछ भी acidic medium अगर आपको दिया हुआ है तो फिर आप यहां से आगे phenol बनाएंगे तो यह जो है यह industrial process है फिनोल बनाने का douse process जो है इसका मतलब आप समझ सकते हैं यह economically favorable है इसलिए industrial process यह है next question है हमारे पास निमनलिखित अभीक्रियाओं के समीकरण दीजिए पहली reaction में पूछ रखी है कैनिजारो reaction और दूसरी पूछ रखी है तो देखे यह आपको दे रखा है formaldehyde ऐसे हमें दो molecule लेने है formaldehyde के basic medium में reaction होती है तो पहली चीज़ कैनिजारो के बारे में क्या याद रखेंगे आप लो कि यह हमेशा वहां होगी जहां alpha hydrogen absent होगा आप देखिए यह वाले carbon के बास में तो कोई carbon ही नहीं है अगर होता भी और अगर उसे alpha hydrogen present होता तो कैनिजारो reaction शो नहीं करता तो alpha hydrogen absent होना चाहिए दूसरा reaction हमेशा basic medium में होती है दो molecule आपस में react करते हैं एक का oxidation होता है और एक का reduction होता है अब आप देखिए कि aldehyde के oxidation से क्या बनेगा और aldehyde के reduction से क्या बनेगा alcohol बनेगा इसका मतलब एक ही टाइप के molecule से दो अलग-अलग टाइप के product मिलेंगे आप यहाँ पर देख सकते हैं एक आपको alcohol मिल रहा है और एक आपको acid का salt मिल रहा है के वैश लिए रखा है इसलिए CWK इसका मतलब कि इस reaction को हम disproportionation reaction बोल सकते हैं क्योंकि इसी का oxidation और इसी का reduction हो रहा है क्लियर हुई बात तो यह हमारी कैनिजारो reaction है सेकेंड जो reaction दे रखिये हमें वो है रोजनमूंड अपचैन यह भी बहुत इंपोर्टेंट रियक्शन है रोजनमूंड अपचैन एसिद क्लोराइड दिखाते हैं एक्चैन में कुछ भी नहीं है अपचैन करवाना है हाइड्रोजन की presence में यहां जो catalyst काम में लिया जाता है वो बहुत important है लिंडलर catalyst बोलते हैं इसको PDBASO4 जो है इसको बोला जाता है लिंडलर catalyst इसको आप ध्यान रखेंगे लिंडलर catalyst तो लिंडलर catalyst की presence में होती है रोजन मून अपचैन और यहां पे CS3 COCl यानि acid chloride के साथ reaction होती है और आप देखे acid chloride किस में convert हो चुका है aldehyde में convert हो चुका है तो दिस इस रोजन मून रेदक्शन अब हम चलते हैं हमारे section C की तरफ अब आपको section C और D में अथ्वा वाले questions मिलेंगे तो आप अपनी choice के according महां पे question attempt कर सकते हैं पहला question देखते हैं हम निमनलिखे अभीक्रियाओं को पूरा कीजिए एवं A और B को पहचानिए चलिए तो हम questions देखते हैं सबसे पहले आपको एक reaction दे रखी R-C-O-N-H-2 यानि acetamide दे रखा है आपको reaction है BR2 प्लस कोई के साथ यहां से कुछ एक product बन रहा है A इसकी reaction करा रहे हैं CHCl3 प्लस कोई के साथ यानि chloroform in the presence of basic medium base यहां से कुछ product बन रहा है B तो हमें A और B दोनों बताने है second जो आपके पास question है इसके अंदर पूछ रखा है IUPAC नाम बताईए इन दोनों के तो आपको यह दो compound दिये गए हैं इन दोनों के IUPAC naming हमें करनी है पहले question की तरफ चलते हैं देखिए सबसे पहले हमको दिया गया है R-C-O-N-H-2-B-R-2-K-O-H के साथ reaction कराते हैं तो हमें जो product A मिलता है वो मिलता है R-N-H-2 यानि अमीन बनती है हमारे पास यह जो reaction है यह भी एक नेम reaction है Hoffman bromamide reaction हम इसको बूलते हैं जिसके अंदर acetamide की reaction करवाई जाती है bromine के साथ और आपको प्रोडेक्ट क्या मिलता है अमीन प्राइमरी अमीन यहां से मिलता है इस अमीन की reaction से अब आप क्लोरोफॉर्म के साथ करवाते हैं को एच की प्रेजन्स में तो आपको मिलता है आईसो साइनाइड यानि आर एनसी तो एलकाइल इसो साइनाइड का अब आप देखिए कि अगर मैं यह लिखती हूं आपके पास एनटू प्लस सी यल नेगेटिव तो यह क्या है बेंजीन क्योंकि यह बेंजीन है इसके एक हाइड्रोजन को प्रती स्थापित करके यहां पे एनटू सी यल लगाया गया है इनटू मतलब डाई एजो नैट्रोजन को हम एजो बोलते हैं तो यह डाई एजो और यहां पर क्लोराइड तो इसका नाम क्या बनता बेंजीन दाई आजोनियम अब यहां पे देखिए बेंजीन डाई आजोनियम तक तो ठीक है लेकिन इसका IUPAC नेम हो जाएगा, इसके बाद में हमारा जो थर्ड कंपाउंड था, ये वाला कंपाउंड आप देखिए, इसका नाम आप से पूछा है, छिक है, अब आप देखिए, यहां पे भी, नाइट्रोजन और नाइट्रोजन के बीच में क्या है, डबल बॉंड है, मतलब इसका नाम क्या बनेगा, देखिए, पैरा हाइड्रोक्सी एजो बिंजीन, ये इसका नाम हो जाएगा, पैरा हाइड्रोक्सी एजो बिंजीन, क्लियर है बात, अब हम चलते हैं इसके अथ्वा वाले क्वेस्चन पे, तो इसके अथ्वा में जो क्वेस्चन आया हुआ है, और A और B को पहचाने, तो यह हमारी first reaction है, C6H5NO2, इसको हम करवाते हैं, अभी क्रिया किसके साथ, SN, in the presence of HCl के साथ, और यहां से हमें एक compound मिलता है, A, इसकी दुबारा से reaction NaNO2 प्लस HCl के साथ होती है, और हमें कुछ प्रोडेक्ट मिलता है, B, अब यह गह रहा है कि इनको प H5NO2, SN, with HCl के साथ, जब आप इसको react कराएंगे, तो आपको यहां से मिलता है, Aniline, यह question हम पहले भी कर चुके हैं, और NO2 किस में convert हो जाता है, NH2 में convert हो जाता है, इसके बाद में, इसकी reaction हम कराते हैं, NaNO2 प्लस HCl के साथ, और अभी मैंने आपको बताया था, कि जब भी इ Negative Diasonium Chloride, Benzine Diasonium Chloride, तो A हमारा हो जाएगा Aniline, और B हो जाएगा Benzine Diasonium Chloride, देखें, यहां पर आंसर भी दिया हुआ है, आपको Aniline और Benzine Diasonium Chloride, इसके बाद में हमें IUPAC नेम पूछ रखे हैं, तो अब हम IUPAC नेमिंग देखते हैं, हमारे पस दो compound दिये गए हैं, इ N-methylbenzimide और यह क्या है, बेंजनमाइड, तो N-methylbenzimide हो जाएगा इसका नाम, आप यहां पर देखें, N-methylbenzimide या फिर N-methylbenzimide इसका नाम हो जाएगा, इसके बाद जो second हमको compound दिया गया है, यह देखें, यह क्या है, अमीन है, कौनसी अमीन है, टर्शरी अमीन ह है, तो आपको अपनी main chain सेलेक्ट करनी है पहले, तो longest carbon chain तो यह हो जाएगी हमारी, अब आप देखें, nitrogen के साथ प्रतिस थापी कौन लगए हुए हैं, दो ethyl groups हैं, तो आप क्या नाम लिखेंगे, N-n-di-ethyl propane, क्योंकि हमारी main chain यह है, और one amine या फिर propane amine, जीधा भी आप लिख सकते हैं, तो यह हमारा section C का पहला question complete होता है, अब हम चलते हैं next question की तरफ, इसके अंदर भी आपको दो question पूछे गए हैं, पहला है किसी अभिकारक के लिए अभिक्रिया द्वितिय कोटी की है, ऐसी जो information questions में होती हैं, उनको आप underline कर लीजिए पहले, तो यह द दुगनी कर दी जाए, दूसरा दे रखा है आधी कर दी जाए, यानि एक second order reaction है, और आपको उसकी rate बतानी है कैसे effect होगी, यदि हम अभिकारक की सांदरता को दुगना कर दें, या फिर हम उसको आधा कर दें, तो वो कैसे प्रभावित होगा, दूसरा question है, अभिक्रिया वे यह होता है दूसरा के लिए, अभिक्रिया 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 के लिए, अभिक् करते हैं और यह जो नया हमारे पास बहारे कॉंस्टेंट आया है फॉर इसका मतलब अब जो वेग है वो कितना गुना हो गया पहले से चार गुना हो गया है अतया अभिक्रिया का वेग कैसा हो जाएगा चार गुना हो जाएगा इसी तरीके से यदि हम A को A by 2 कर देते हैं तो का रेट क्या हो जाएगा 1 by 4 क्योंकि A by 2 का स्क्वेर बनेगा तो 1 by 2 का स्क्वेर क्या होता है 1 by 4 यह बहार आएगा यानि एक चोथाई हो जाता है तो अगर हम द्वितिय कोटी की अभिक्रिया में अभिकारक की सांधरता को दुगना करेंगे तो वेग चार गुना होगा औ और अगर हम अभिकारक की सांधरता को आधा करेंगे तो वेग कितना हो जाएगा एक चोथाई हो जाता है दूसरा क्वेस्चिन था हमारे पास अभिक्रिया वेग की इकाई क्या होती है तो मोल पर लीटर पर सेकिंड होती है अभिक्रिया वेग की इकाई विशिष्ट अभि इकारकों की स्टाइकियोमेट्रिक गुणांग है ठीक है तो यह आपको इकारियां ध्यान रखनी है अब हम अत्वा वाला क्वेस्चन देखेंगे एक अभीक्रिया A की प्रती प्रत्थम और B की प्रती द्वित्यकोटी की है तो अफकलित वेग समीकरन लिखिए यह पहला संदृता तीन गुणी करने पर वेग पर क्या प्रभाव पड़ेगा यह अग्ला क्वेस्चन है A और B दोनों की संदृता अगर दुगनी कर दें तब वेग क्या प्रभाव पड़ेगा तो तीन प्रशनों के उत्तर हमें देने हैं सबसे पहले हम अवकलित वेग समीकरन लि 2 रहेगी, यह तो आ गई हमारी अवकलित वेग समीकरन, अब यह कह रहे हैं, बी की सांदरता तीन कुनी कर दो, तो बी की सांदरता तीन कुनी कर देते हैं, K, A वैसे का वैसा है, B की जगह हम क्या लिख देंगे, 3B और इसकी पावर क्या हो जाएगी, 2, 3 की पावर, 2, यानि 3 का स्क्वार क्या हो जाएगा, 9, इसका मतलब यहां वे कितना हो जाएगा, 9 ताइम्स हो जाएगा, 3rd question में कह रहा है, A और B दोनों की सांदरता दुगनी कर देते हैं, चलो कर देते हैं, तो A की जगह मैं लिखूंगे 2A, और B की जगह मैं लिखूंगे 2B, इसका है स्क्वार, अब आप बताएगे 2 का स्क्वार, 4, 4 इंटू 2, कितना हो जाएगा, 8, इसका मतलब यह कितनी हो जब यह और B दोनों की सांदरता हम दूगनी कर देंगे, तब वेग हो जाएगा 8, तो यह हमारा कम्टीट होता है, question number 17, अब हम next question देखते हैं, यहां यह कह रहा है, निम्न अभी क्रियाओं के लिए रासाइनिक समीकरन दीजिए, फिनॉल CS2 की उपस्तिती में, BR2 से क्रिया और इसी के अंदर एक second question हम से पूछा है कि निम्न योगिक का IUPAC नाम दीजिए, CH3O CH, CH3 का होल ट्वाइस, सभी को दिख रहा होगा, एथर है यह, ठीक है, और जब हम एथर का नामकरन करते हैं, तो हम एक हमारा main chain select करते हैं, और जो पीछे बच बच जाता है, उसके बीचे हम Oxy लगा देते हैं, और जो main chain उसके पीछे इन लगता है, तो L-Coxy, L-Kane हम एथर का नामकरन करते हैं, तो अभी हम देखते हैं इस question को detail में, देखे, फर्स question में हमें कहा था कि फिनोल की reaction करानी हैं, बी आर टू के साथ, CS2 की presence में, तो यहां से हमें क्या मिलेगा, और और ब्रोमो फिनोल और पैरा ब्रोमो फिनोल का मिक्स्चर, तो फिनोल से अगर हमें ओर्थो और पैरा ब्रोमो फिनोल बनाना है, तो इसकी reaction हम किसके साथ कराते हैं, CS2 की presence में, बी आर टू के साथ रियाक्शन करवाते हैं, सेकंड हमें दे रखा है, CS3, CS2OH, यानि अलकोहॉल क कि रियाक्शन कहां करवा रखी है, कॉपर के साथ 300 डिग्री सेल्शियस पे, एक्चुल में ये जो रियाक्शन है, ये है डी हाइडरोजिनेशन, डी हाइडरोजिनेशन का मतलब क्या है, कि यहां से H2 का मॉलिक्यूल बाहर निकलता है, आप देखिए, यहां से और यहां से एक हाइडरोजन बाहर गया है, तो ये जो एलकोहॉल था, ये कनवर्ट हो चुका है, किसमें अल्डी हाइड में और एक H2 जो है, वो बाहर निकल चुका है, यहां पर एथिनोल जो है, इसकी वैपर्स को हीटेड कॉपर के उपर से पास करवाया जाता है, तब ये तो 2-methoxy-propane क्या हो जाएगा इसका IUPAC नाम, इसके अथवा में जो क्वेस्चन दे रखा है, वो क्या है, निमन अभीक्रियाओं के लिए रासाइनिक समीकरन दीजिए, कौनसी अभीक्रियाए है, फिनॉल सांध्र HNO3 के साथ क्रिया करता है, फिनॉल जिंक चूरन के साथ क्रिया करता है, तृतियक ब्यूटिल अल्कोहल का IUPAC नाम दीजिए, ये दो क्वेस्चन हम से अ और बै यहाँ पे पूछे हुए है, तो देखिए, सबसे पहला क्वेस्चन है हमारा, कि फिनॉल कंसंट्रेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटे क्रिक एसिड, ये एक ऐसा एसिड है, जिसमें कोई भी कार्बॉक्जलिक ग्रूप नहीं है, लेकिन फिर भी इसको एसिड कहा जाता है, इसके अंदर तीन नाइट्रो समू और एक ओएट समू पाया जाता है, इसका IUPAC नाम है, तो ये इसका IUPAC नाम है, अगर मैं फिनॉल क करूँ, तो आपको पता है कि फिनॉल में जो ओएट समू है, इसके पास लोन पेर्स प्रेजेंट है, यानि ये अपना प्लस M प्रभाव रखता है, प्लस M या प्लस R प्रभाव रखता है, इसकी वज़े से ये अपने जो इलेक्ट्रों से वो रिंग में भेजता है, और आ आपको पता है कि जब हम इसके साथ रियक्शन कराते हैं, तो यहां से जो हमारा इलेक्ट्रोफाइल जनरेट होता है, यानि कि ये जो हमारी बेंजीन है, ये इलेक्ट्रों रिच होने के कारण किस की तरह बहेव करती है, एक नुक्लियोफाइल की तरह बहेव करती है, और य है NO2 positive उसके ऊपर अटैक करती है तो NO2 positive जो है वो यहां करके जुड़ता है लेकिन अगर आप यह HNO3 concentrated लेते हैं तो इसकी ortho और पैरा तीनों positions occupy होती है लेकिन अगर आप dilute HNO3 लेते हैं तो आपको ortho या फिर पैरा वाला product देखने को मिलता है last reaction हमें देख रखी है C6H5OH प्लस zinc इसके साथ जब हम गरम करते हैं तो हमें क्या मिलता है benzene मिलता है और साथ में zinc oxide मिलता है तो यह भी kind of reaction है इसके बाद हम से पूछा गया था trithiak butyl alcohol का नाम तो trithiak butyl alcohol है क्या यह trithiak butyl alcohol का structural formula है एक carbon के साथ 3-3 CH3 समू लगे हैं और एक OH समू है इसे कहा जाता है trithiak butyl alcohol और इसका IUPAC नाम आप numbering कर लीजे कहीं से भी 3 carbon ही निकलेंगे second पे देखिए आप क्या जुड़ा हुआ है second position पे क्या जुड़ा हुआ है methyl as a substituent तो हम पहले उसका नाम लिखेंगे 2-methyl-2-propanol तो यह इसका हो जाएगा IUPAC नेम तो अब हम आ जाते हैं section D में यहां हमें ऐसे टाइप questions देखने को मिलेंगे मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ कि केवल दो ही chapters से आपको ऐसे टाइप questions प्रिपयार करने हैं वहीं से आने हैं तो first question की दरफ बढ़ते हैं निमनलिकित योगिकों को उनके बढ़ते वे अमलियस आमर्थे में व्यवस्थित कीजिए यह योगिक हैं CF3COOH, BRCH2COOH, NO2CH2COOH इन तीनों में से सबसे जादा एसे नीचर किसका है अमलियस आमर्थे किसकी सबसे जादा है वो बताना है second question है butane 1 all और butane 1 amine में कौन जल में अधिक विले होगा और क्यों third question है benzoil chloride को benzoidehyde में परिवर्तित करने का समीकरण दीजिए third question वैसे हम अभी पीछे करके आ चुके हैं तो वैसे आपको इसका अंसर पता होना चाहिए पर एक बार और हम यह देख लेंगे पहला question देखिए आप इनका जो acidic nature का order है वो यह है सबसे जादा acidic कौन होगा CF3COOH reason क्या है fluorine का high electronegative effect लगता है minus i और एक carbon से 3-3 fluorine लगे हुए हैं तो उनका बहुत जादा strong minus i effect लगता है यहां जो no2 है आप लोगों के दिमाग में ऐसे रहता है कि no2 का minus m effect लगता है बट minus m तब लगता जब यह resonance में जाता बीच में CH2 आने की वज़े से यह resonance नहीं हो रहा है तो यहां पर भी no2 का minus i effect लगेगा which is less than CF3 और यहां BR का भी क्या लग रहा है minus i effect लग रहा है यहां 3-3 halogen होने की वज़े से इसका minus i effect बहुत ज़ादा हो जाता है जबकि यहां पर एक ही halogen है तो सबसे ज़ादा acidic हो जाएगा CF3CHH then NO2 and then आएगा हमारा BR आगे चलते हैं हम से पूछा था कि butane 1 all और amine में से ज़ादा घुलनशील कौन होगा तो जल में अधिक विले कौन है butane 1 all reason क्या है क्योंकि यहां पर oxygen की विद्यूत रिणता nitrogen से ज़ादा होती है इसलिए butanol में जो hydrogen बंध है वो प्रबल होते हैं इसलिए यह जल में विले हो जाता है third question था हमारे पास कि हमें किसको बनाना था benzyldehyde का formation करना था यानि हमें reduction कराना था किसका benzoil chloride का और आपने अभी-भी rosenmund reaction पढ़ी थी जहां पे lindler catalyst की हमने बात करी थी palladium plus VSO4 को lindler catalyst बोला जाता है benzoil chloride की reaction hydrogen के साथ कराते हैं हम और हमें किसका formation होता है यहां पे हमारे पास benzyldehyde का formation होता है तो यह हमारे पास third question complete हुआ इसका next जो हमारे पास question था last का वो question था acetyl chloride और dimethyl cadmium के मध्य अभीक्रिया का समीकरण दीजिए तो यह वाला question हम देखते हैं dimethyl cadmium और acetyl chloride के बीच में जब हम reaction कराते हैं तो यहां से आपको मिलता है क्या acidone मिलता है CS3, CO, CH3 और साथ में cadmium chloride मिलता है तो यह इनका reaction है यानि CL को किसने replace कर दिया CS3 ने replace कर दिया तो cadmium chloride अलग हो गया और यहां CO के साथ CL के जगे कौन लग गया CS3 लग गया इसके बाद में हम चलते हैं next question जो इसके अत्वा में है section C और D में हमें अत्वा वाले question देखने को मिलते हैं तो यहां पे आपके पहला question है कि एल्डिहाइड केटोन की अपेक्षा अधिक क्रियाशील क्यों है इथिन नाइट्राइल को एथिनोई कमल में परिवर्तन करने का समीकरन दीजिए एथिल, magnesium, bromide और CO2 के मद्धे अभीक्रिया दीजिए बिंजोई, कमल, फ्रिडल, क्राफ्ट अभीक्रिया क्यों नहीं दर्शाते हैं यह इसका reason हमें बताना है तो पहला question देखते हैं यह आपके पास aldehyde और यह ketone दे रखा है अब आप देखिए, aldehyde में एक CS3 समू लगा हुआ है और CS3 समू का प्लसाइफेक्ट लगता है ketone के अंदर ऐसे दो-दो CS3 लगे हुए हैं और इन दोनों का प्लसाइफेक्ट लगता है और आपको पता है कि जो भी कार्बोनाइल ग्रूप्स होते हैं, कार्बोनाइल ग्रूप रखने वाले कंपाउंड होते हैं वो हमेशा नुक्लियोफिलिक एडिशन रेक्शन शो करते हैं इसका मतलब इनका ये जो कार्बन है ये एलेक्ट्रोफिलिक होता है नेचर में क्योंकि इसके साथ डबल बॉंड से ऑक्सिजन जुड़ा हुआ है इसलिए ये कार्बन एलेक्ट्रोफिलिक हो जाता है नेचर में उसके कार्बन की एलेक्त्रोफिलिसेटी यहां पे कम हो जाती है कंपार टू क्या लडी हाइड इसलिए लडी हाइड जो है वो जादा क्रियाशील होता है केटोन की तुलना में तो इन्होंने कहा है कि कार्बनाइल समूगी कारबन प्यांशिक धनावेश अधिक रहता है कहां पे LDHID में इसलिए NAVIX नहीं को अपनी और आकरशित करने की प्रवर्ती अधिक हो जाती है अते ये अधिक क्रियाशील होते हैं दूसरा हमने reaction देखा है क्या ये हमको मिधाल साइनाइड दे रखा है dilute HCL की presence में रेक्शन करा रखिये किसके साथ वाटर के साथ तो यहां से हमें क्या मिलेगा एसिटिक एसिड मिलेगा और साथ में मिलेगी अमोनिया कुछ नहीं हाइड्रोलाइसिस कराना है हमें इसका तो CH3 C triple bond N हाइड्रोलाइसिस कराएंगे तो आपको पता है कर्बन और नाइड्रोजन के बीच का onड़ टूटेगा कार्बन के पास क्या आएगा OH नाइड्रोजन के पास क्या तोड रहे हैं तो 3 OH यहां और 3 hydrogen यहां तो यह तो बदल जाएगा NH3 में अब आप देखते हैं कि कारबन पे 3 OH लग चुकर है तो कारवन पे 2OH ही अंस्टेबल होते हैं, तो 3 तो बहुत जादा अंस्टेबल हैं, तो यहां से एक water molecule बाहर निकल जाता है, और यह जो है किस में convert हो जाता है, COOH में convert हो जाता है, तो यहां से हमें acetic acid का molecule मिलता है, थार्ड है हमारे पास, यह हमें RMGX दे रखा है, ग्रिगनार् की बात करें, तो C double bond O, C double bond O, इस तरीके से है, अगर मैं electron की shifting रहा हूं, तो oxygen पे negative और carbon पे positive चार्ज है, यहां से आप देखिए, metals पे हमेशा positive और alkyl group पे negative, यानि carbon पे negative चार्ज आएगा, तो अगर हम इसकी reaction इसके साथ करवाएंगे, तो इस carbon के साथ यह double bond O, यहां पे क्य जुड़ेगा, oxygen के negative charge है, तो O, M, G, B, R, और इस carbon से क्या जुड़ जाएगा, यह C2H5 group जुड़ जाएगा, इसके बाद में हमने क्या करवाया है, इसका hydrolysis करवाया है, जब हम इसका hydrolysis कराएंगे, तो O, M, G, यानि oxygen और metal के बीच का bond break होगा, और इसका bond break होने से हमें क्य double bond O, OH, तो यह किस में convert हो गया, acid में convert हो गया, और यहां से आपको क्या मिल जाएगा, M, G, B, R, OH, यह आपको प्रोडेक्ट देखने को मिलेगा, clear है, इसके बाद में fourth question है हमारा, कि benzyldihyde जो है वो, फ्रिडिल क्राफ्ट रेक्शन क्यों नहीं देता है, तो यह कह रहा है, benzyldihyde में minus M, प्रभाव के कारण, वले पर electron का घनत्व बहुत कम हो जाता है, इसलिए यह फ्रिडिल क्राफ्ट अभी क्रिया, नहीं दर्शाता है, क्योंकि आपको पता है, कि फ्रिडिल क्राफ्ट रेक्शन जो है, उससे हम alkylation या asylation कराते हैं, यानि वहां से एक electrophile generate हो जाएगा, positive charge generate हो जाएगा, तो इसलिए यहां पर यह reaction पॉसिबल नहीं हो पाती है, क्योंकि रिंग जो है, वो de-activate हो जाती है, क्लियर है, अब हम चलते हैं हमारे अगले question की तरफ, यह कह रहा है, विद्यू तरह साइनिक सेल, दो धातो इलेक्ट्रोडों, जिंक और एजी का नाम बताना है, कैथोड का नाम बताना है, मानक सेल विभव का मान बताना है, कितना आएगा, और सेल आरेक का निरूपन करना है, अब आप देखिए, कि यह जो सेल है, वो दो इलेक्ट्रोड से मिलकर के बना है, जिंक और सिल्वर से, हमें इनके अप्चन विभव के मान highly negative होती है, standard reduction potential की value negative होने का मतलब क्या है, वो hydrogen से भी कम है, hydrogen के लिए zero होती है, तो वो उससे भी कम है, इसका मतलब कि उनकी reduction करवाने की बजाए खुद का oxidation करवाने की tendency जादा होती है, और आप जानते में दिख रहा है, वो किसकी तरह काम कर रहा है, cathode की तरह हमारा एनोड किसका हो जाएगा, zinc क्यूंकि इसने लिखके दिया है, कि क्रमश है, zinc पहले आया था, तो zinc का यह मान है और ag का यह है, तो anode किसका हो जाएगा zinc का, cathode किसका हो जाएगा silver का अब ही हमसे cell विभव का मान पूछ रहा है तो इसका formula क्या होता है E0 cell is equal to E0 cathode minus E0 anode E0 cathode की value क्या है cathode किसका था AG का value की है 0.80 minus E0 anode value तो पहले से ही negative में है तो ये दोनों आपस में जुड़ जाएंगे और overall आपके पास E0 cell की value की आजाएगी 1.56 volt अब हमसे पूछा है cell R1 तो आप देखिए कि ये हमने बना करके दिखाया है zinc से zinc 2 plus और az2 plus से ag तो anode पे oxidation हो रहा है तो zinc का anode था तो zinc किस में जा रहा है zinc 2 plus में silver पे क्या हो रहा है reduction silver का reduction हो रहा है तो इसका cathode था तो ag 2 plus किस में convert हो रहा है ag में convert हो रहा है इसके अथ्वा में भी आपको इसी चेप्टर से question मिला है उस galvanic cell को दर्शाई ये जिसमें निमनलिखित अभीक्रिया होती है zinc plus 2 ag plus zinc 2 plus plus 2 ag अब यहां से हमें ये एक cell reaction दे रखी है हमसे question क्या पूछे है कौन सा electrode रिनात्मक आवेशित है आपको पता है कि anode जो है उस पे क्या होता है oxidation होता है और anode धनात्मक होता है रिनात्मक कोन होता है cathode तो कौन सा electrode रिनात्मक आवेशित है यानि हमसे ये पूछ रहा है कि cathode किसका है अब आपको यहां से दिख रहा होगा कि zinc का तो हो रहा है oxidation, zinc, zinc 2 plus में convert हो रहा है, यानि इसका तो anode है, ag plus किस में जा रहा है, ag में जा रहा है इसका मतलब ये किस में convert हो रहा है, इसका क्या हो रहा है reduction हो रहा है, तो ag plus सूरास एजी में बदल रहा है मतलब इसका हो रहा है रिडख्षनय इसका मतलब केथोड किसका है सिल्बर का तो यह पूछ रहा है कौशा रेंस बांदे सिल्वर का याझि अजी सेल में विद्यूत धारा के वाहग है देखो विद्युद्धारा के वहख electrons हैं, जैसे zinc ने दो इलेक्ट्रोन बहार निकाले, फिर silver ने उनी इलेक्ट्रोन को capture करा, तो ये जो हमारे विद्युद्धारा के वहख हैं, वो कौन है, electrons हैं, प्रतिक इलेक्ट्रोड पर होने वाली अभीक्रिया क्या है, तो आपको पता है एनोड पे oxidation होता है तो आप reaction लिख देंगे zinc से zinc 2 प्लस बना साथ में 2 electron यहां पे निकलते हैं यह कॉक्सिकरन अभी करिया है कैथोड पे 2AG प्लस प्लस 2 electron और यह किसमें बदल जाता है 2AG में तो यहां electron capture हुए तो इसका मतलब यह क्या है अपचेन है ठीक है तो यह हमारे सारे questions complete होते हैं हमारा model paper जो है वो complete होता है but still if you have any doubt in any question you can ask in comment section thank you